स्वागत है आप सबका आयरलैंड टूर ऑफ यूएई के अंदर। ये दूसरा ओडीआई मैच है जो खेला जाएगा शारजाह क्रिकेट स्टेडियम के ऊपर। मैच टाइमिंग है शाम के पाँच बजे। तो बहुत ही बढ़िया आपको फिर से यहाँ पर एक और मैच देखने को मिलेगा। पिछले मैच अपना बहुत अच्छा गया था, कोशिश करूंगा वही मोमेंटम हम आगे लेके जा सकें। तो पिछले मैच की समरी देखते हैं क्या हुआ था इसके अंदर। हुआ कुछ नहीं, आयरलैंड टॉस जीतती है, पहले गेंदबाजी का फैसला करती है। जवाब के अंदर अफगानिस्तान 311 का लक्ष्य देती है पांच विकेट के नुकसान पे। गुरबाज ने 121 किया सत्रह, एक सौ सत्रह बॉलों के अंदर। इब्राहिम ज़ादरान ने 60 किया, हजमतुल्लाह शाहिदी ने 50 किया, बहुत अच्छा कैमियो खेला नाबाद 33 गेंदों के अंदर। नबी ने 40 किया 27 गेंद में। थियोनवन वॉकरिम कमाल का स्पेल रहा, तीन विकेट निकाला, 55 रन देंगे। ग्राम में क्रेग यंग को एक एक सफलता मिली। मार्क कादिर जो बहुत बढ़िया बॉलर विकेटलेस चला गया। आयरलैंड चेस करने आती है। एक टाइम पे जब ट्रैक्टर और टकर खेल रहे थे तो लग रहा था टारगेट चेस हो सकता है। ट्रैक्टर ने 138 किया और जो टकर थे उसने 85 किया था। ग्रैम हमें 9, कर्टस कैम्फर 9। तो आप इसी से समझ सकते हो ये दो प्लेयर्स ही चले थे इस टीम से और थर्ड हाईएस्ट स्कोरर तो सिर्फ 9 वाला था। फारूकी का 4 विकेट, उमरज़ई को 2, गुलबदीन नईब और नूर अहमद को एक एक सफलता मिली। अफगानिस्तान 35 रन से पहले ओडीआई में जीत दर्ज करती है और इस सीरीज को 1-0 से लीड कर रही है। तीन मैच की सीरीज है, देखते हैं किस तरह से इस गेम के अंदर आयरलैंड की टीम वापसी कर पाती है। फिर हमको टी ट्वेंटी सीरीज भी देखने को मिलेगी, इसी वेन्यू के ऊपर होगी 15 मार्च से। तो इस वीडियो में डिस्कस क्या करेंगे, सबसे पहले कंडीशंस के बारे में बात करूंगा, ऑब्जर्वेशंस क्या है। रिसेंटली यहाँ पर पहला ओडीआई मैच हुआ था तो पिच किस तरह से बिहेव करी इसके बारे में आपसे मैं चर्चा करूंगा। फिर हम देखेंगे स्टैट्स और एट लास्ट मैचअप्स और किसको कैप्टन करना है इस गेम में। मोस्टली सब उमरज़ई को कैप्टन करेंगे, बट वाइस कैप्टन क्या कर्टस कैम्फर या हैरी टैक्टर या गुरबाज, कौन बेहतर ऑप्शन, इसके बारे में भी चर्चा करूंगा आपसे। तो पूरा वीडियो देखना, आपको मजा आ जाएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्या फायदा है। लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं टेलीग्राम पे दे देता हूँ। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो शारजहां के अंदर यह मैच है, बहुत ही प्यारा स्टेडियम है। कल भी यहाँ पर जो मैच हुआ था ना, दो बॉल रोड पे गई थी और दोनों बार भाई साहब जो बंदा था बॉल लेके भाग गया, कैमरे के अंदर तक दिखाया था उसको। ठीक है, तो हुआ क्या था, अफगानिस्तान आयरलैंड का मैच था कल, सात मार्च तारीख थी, 310 बना था पांच विकेट नुकसान पे अफगानिस्तान ने बनाया था ये। और आयरलैंड भी अच्छा स्कोर बनाती है, कॉम्पिटिशन अच्छा कॉम्पीट किया, दो सौ पिचहत्तर बनाया, एक सौ चौरासी बना। चेसिंग टीम यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ छत्तीस ओवर में टारगेट चेस कर जाती है, तीन सौ छः वेस्ट इंडीज़ ने बनाया और फिर यूएई दो सौ अट्ठाईस बना पाती है, दो सौ दो बना टारगेट चेस, छत्तीस ओवर में दो सौ चार बना टारगेट चेस, एक सौ छिहत्तर बना और टारगेट यहाँ पर चेस हो गया। तो रन्स बनते हैं इस वेन्यू के ऊपर ढाई सौ से तीन सौ एक एवरेज स्कोर देखा जाता है यहाँ। अफगानिस्तान छः में से पाँच मैचेस जीती है पिछले, आयरलैंड चार में से दो मैचेस जीती है। बैटिंग फर्स्ट करते हुए चार मैचेस जीते गए हैं, चेस करते हुए यहाँ पे छः मैचेस जीते गए हैं। प्रति ओवर तो यार ओडीआई में होता ही नहीं है प्रति ओवर, सीरियसली कहूँ तो मैं। ओडीआई पचास ओवर का होता है, उसमें पर ओवर का मैं क्या बताऊँ आपको। जो लास्ट मैच था अफगानिस्तान आयरलैंड का, तो उसमें नौ विकेट पेसर का था, चार विकेट वहाँ पे स्पिनर्स के थे। बट जैसे जैसे ये दूसरा ओडीआई होगा, अभी तीसरा होगा, तो स्पिनर्स गेम में आ सकते हैं अब, यूज ट्रैक रहा तो। पिछले दस गेम्स के अंदर पेसर्स ने 85 विकेट निकाला है, पहली पारी में 43, दूसरी पारी के अंदर 42, राइट आर्म पेसर बासठ, लेफ्ट आर्म पेसर तेईस। स्पिनर्स के बावन विकेट है, पहली पारी के अंदर इकतीस है, दूसरी पारी में इक्कीस है। ऑफ स्पिनर्स का बारह, लेग स्पिनर्स का नौ, चाइनामैन का एक, जो नूर अहमद ने निकाला था पिछले गेम में। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स के पच्चीस विकेट है, जो थियन वन वॉकरेम ने निकाला, बहुत अच्छी बॉलिंग करी। ये पिच आप देख सकते हो बिल्कुल ड्राई सरफेस था, जो पहला ओडीआई मैच खेला गया था, थोड़ा सा ड्राई सरफेस था। पिच की फोटो उन्होंने दिखाई नहीं, मैं थोड़ा सा लेट घर पहुंचा था जब टॉस हो गया था, मैं पाँच दस के आसपास पहुंचा था, तब तक इन्होंने पिच की फ़ोटो सब दिखा दी थी पहले। और आपको पता है फैन कोड के ऊपर जो मैचेस होते हैं उनका आप पीछे जाके नहीं देख सकते। जो अपनी शारजहाँ की पिच है, सबसे लो बाउंस वाली पिच है पूरे यूएई के अंदर। दुबई और अबू धाबी को हम कंपेयर करते हैं, यहाँ पे इकहत्तर और तिरसठ स्क्वायर, सामने छिहत्तर मीटर की बाउंड्रीज होती हैं। ऐसी पिचेस थे I L T twenty के अंदर। और जब ओडीआई हुआ था लास्ट टाइम यूएई के अगेंस्ट जून महीने में, तो पिच ऐसी थी। स्टम्प्स पे जो स्पिनर्स बॉल डालते हैं विकेटों के अंदर हमेशा रहते हैं विकेट्स निकालने के मामले में। स्टेडियम का व्यू देख सकते हैं आप, लेटेस्ट वो व्यू है। तो कैसे लगी पिच रिपोर्ट मुझे बताइए आप कमेंट करके, चैनल पर न्यू सब्सक्राइब करो, घंटी बटन दबा दो। दोनों टीम्स ने आपस में छह मैचेस खेले हैं दो हज़ार चौबीस उन्नीस के बीच में, पांच जीती है यहाँ पर अफगानिस्तान, एक जीती आयरलैंड। रहमतुल्लाह गुरबाज ओपन करेगा इब्राहिम ज़ादरान के साथ, Rahmat Shah one down, Azmatullah Shahidi two down, कप्तान है उमर जाए, इकराम अली खिल कीपिंग कर रहे हैं, नबी, गुलबुद्दीन नईब, नूर अहमद, अल्लाह मोहम्मद, ये सोलह साल का लड़का है, मुजीब को इसने मात दी है। कैसे? मुजीब भी सोलह साल और कुछ तीन सौ दिन के आसपास उसने डेब्यू किया था, जब वो तीन सौ दिन का हो गया था, सोलह साल और तीन सौ दिन, या भाई साहब ढाई सौ दिन में डेब्यू किया है, सोलह साल और ढाई सौ दिन के अंदर अल्लाह महमूद ने। सोलह साल का लड़का भाई साहब, बहुत अच्छी बॉलिंग करी थी इसने, चांसेस क्रिएट करे थे, थोड़ा अनलकी रहा था। फजल फारूकी आपको दिख जाएंगे। आयरलैंड बॉल चलेंगे, बिल ब्राइन ओपन करेंगे, Curtis Campher one down, Harry Tector, Lorcan Tucker, Dockrell, Andy M Brine, Mark Adair, Graham Hume, Craig Young, Thon van Meekeren. मेरे समझ के बाहर था टीम ने किस बेसिस पे बैरी मकार्थी को ड्रॉप किया जो इतना अच्छा बॉलर है, out of the box. Gurbaz चार मैचेस में तीन सौ एक रन है, बैटिंग फर्स्ट वाला खैर इसका फिर से जारी है। इसके दो शतक इस टीम के अगेंस्ट बैटिंग फर्स्ट में आए। ये बैटिंग फर्स्ट वाला क्रिकेटर पूरा का पूरा वेन्यू के ऊपर एक सौ इक्कीस रन से जो पिछले मैच में आया था बैटिंग फर्स्ट करते हुए। गुरबाजा, इब्राहिम जादरान क्लासिकल बैटर है ये इस टीम का, कह सकते हैं आप जान शान है। साठ रन इसने लास्ट गेम में किया था इसी वेन्यू के ऊपर। रहमत शाह सत्ताईस मैच एटी सेवन रन से, चेस के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये, जब गुरबाज फ्लॉप हो जाते हैं चेस पे, क्योंकि उनके चेस के ऊपर औसत आप देखते हो गुरबाज के अठारह की है, ड्रॉप करना वैसे भी रिस्की है, बट वहाँ पर रहमत शाह कहता है मैं हूँ ना, क्यों टेंशन ले रहे हो। सत्तावन की औसत है चेस पे, आठ मैच में तीन सौ चौवालीस रन है। वेन्यू के ऊपर तेरह मैच खेला है, चार सौ अड़तीस रन है। बैटिंग फर्स्ट के अंदर इसकी एक शतक दो शतक वाली इनिंग्स आई है। चेस के ऊपर इसकी एक फिफ्टी है और हर बार थर्टीज में स्कोर किया, तो अच्छा प्लेयर है। पिछले गेम में थोड़ी नीचे बैटिंग आई थी क्योंकि विकेट इनका तीस ओवर में जाके गिरा था, क्या ही बोले हम। शाहिदी तेरह मैच पैंतीस की औसत है, चार सौ अठारह रन से चार फिफ्टीज है। बैटिंग कैच भी ड्रॉप हुआ था, सीरियसली कहूँ मैं इस बंदे का, गुरबाज का। मेरी टीम में था, इसका मतलब ये नहीं मैं आपको फैक्ट नहीं बताऊंगा। उस टाइम बॉलिंग कर रहा था थ्योन वन वाकरेम, हाथ का कैच था एकदम, वो ड्रॉप हुआ था पॉइंट की तरफ। थियोन वन वाकरेम बॉलर था। हशमतुल्लाह शाहिदी तेरह मैचेस में पैंतीस की औसत, चार सौ अठारह रन, चार फिफ्टीज है वेन्यू के ऊपर, छह मैच में एक सौ उनतीस रन। अच्छे क्रिकेटर हैं अभी शाहिदी। अजमतुल्लाह उमरज़ई दो मैच में दो विकेट इक्कीस रन, बैटिंग बॉलिंग कुछ भी करा लो भाई से, ये कहता है मैं हूँ ना, मैं अब करूँगा match control. Ikram Ali Khel last game में दो कैच पकड़े इसने इसी वेन्यू के ऊपर, बैटिंग तो आई नहीं थी। नबी भाई आग दिखा रहा अपने को, तीस मैच साढ़े पाँच सौ रन है, दो फिफ्टी है, तैंतीस विकेट है, बैटिंग कर रहा आपको ये चालीस रन करके लास्ट मैच में दिया, आठ ओवर बॉलिंग करके गया। क्या चाहिए आपको, ऐसे जो क्रिकेटर चाहिए। और इसके देखो यहाँ पे छब्बीस मैच में पाँच सौ सत्तावन रन है, बत्तीस विकेट है और दो फिफ्टी है यहाँ पर बाईस इनिंग्स के अंदर। गुलबदीन नाइब, ये भाई साहब कहीं कहीं कैसे क्या हो गया इस भाई को, मंत्रा बन गया ऐसे। देखो तेईस मैच इक्कीस विकेट्स है, तीन सौ इक्यावन रन है, जस्ट फॉर फन, किसी का ऐसा बोलना नहीं चाहिए। सोलह मैच नौ विकेट्स है, दो सौ बत्तीस रन है, एक फिफ्टी है बारह इनिंग्स के अंदर है। अच्छे क्रिकेटर बट वैल्यू आपको विद द बैट नीचे से मिल रही है एकदम। टॉप ऑर्डर थोड़ा सा जल्दी आउट हो गया तो जाके इसकी बैटिंग आएगी, वरना मुश्किल है। नूर अहमद का एक मैच में एक विकेट बॉलिंग सेकंड जो लास्ट मैच में आया था, जॉर्ज डॉकरेल का आउट किया था। अल्लाह मोहम्मद का स्पेल अच्छा रहा था बट पता नहीं इसको छः ओवर क्यों दिया था। रिसेंट फॉर्म अच्छा था, जीरो तीन एक तीन एक पाँच विकेट, अंडर नाइनटीन में बहुत अच्छी बॉलिंग करी थी। फारूक का एक मैच में चार विकेट है, बॉलिंग सेकंड वेन्यू के ऊपर भी हुई हाल है इसका। नगलयान खरोटे नांगलिया अच्छा बॉलर है ये भी। फरीद मलिक का एक मैच में तीन विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट। नवीद जादरान, रियाज हसन। पिछले गेम के अंदर पहला ओवर फारूकी और उमरजई ने डाला था, डेथ के अंदर फारूकी, उमरजई, नूर अहमद आते हैं। पॉल स्टर्लिंग इकतीस मैच चौदह सौ रन से फोर्टी एट की एवरेज है, तीन शतक दस शतक है, बारह विकेट्स हैं। इनका जो फॉर्म रहा है ना रिसेंटली बहुत ख़राब रहा है। बहुत अच्छा प्लेयर है पॉल स्टर्लिंग बट अपने करियर के एंड फेज में छः मैचेस में दो सौ बीस रन है। फॉर्म देखो पाँच आठ चौदह छः दस चौदह, भाई क्या रन है ये, पच्चीस नौ छियासठ। तो इस तीन मैच की सीरीज़ में एक मैच में तो चलना चाहिए, बट वो एक मैच कौन सा हो पता नहीं भाई साहब। इससे अच्छा आप दो मैचेस जीत जाओ उसको ड्रॉप करके, तो मैंने वही कोशिश करी थी लास्ट गेम में। बलब्राइनी अटैकिंग क्रिकेटर है, चेस के ऊपर अच्छा खेलता है, लास्ट गेम में बोल्ड हो गया। चौबीस मैच खेला एटूड में छह सौ तेईस रन, एक शतक चार अर्धशतक सब आए थे चेस के ऊपर इसके। तो चेस पे आप रोटेट कर सकते हो। वेन्यू के ऊपर चार मैच में चालीस रन है, बैटिंग फर्स्ट चार, चेस के ऊपर पैंतीस जीरो चार। रिसेंट फॉर्म बेहतर है जब से इसने कप्तानी छोड़ी है, बस वो एक पॉइंट है।
कप्तानी का प्रेशर भाई अलग ही है। मेंडिस एक ये बॉल चलेंगे चार मैचेस में कर्टिस कैम्फर का 107 रन है, आपको बैटिंग करके देता है, बॉलिंग भी करके देता है। लास्ट मैच में तो उसने पचास ओवर डाला था लास्ट, बैटिंग तो करेगा ही खैर। बैटिंग फर्स्ट में बहुत स्पेशल होगा एज ए कैप्टन। वेन्यू के ऊपर नौ रन है चेस करते हुए। हैरी टेक्टर का चार मैच में दो सौ चौदह रन है, भाई अलग ही क्लासिकल बैटर है ये भी, बहुत रन बनाता है। पिछले गेम में एक सौ अड़तीस किया कुछ डेढ़ सौ गेंदों के अंदर। बॉल ज़्यादा खेली थी भाई ने, गलत किया, थोड़ा एग्रेसिव खेलना चाहिए था उसको। और लॉकन टकर चार मैचेस में तीन सौ रन, दो यहाँ पर इस टीम के खिलाफ बड़ी पारी आई है चेस करते हुए एट्टी थ्री एट्टी फाइव, पिछले गेम में एट्टी फाइव किया चेस करते हुए। डॉकरेल गेंदबाजी नहीं करेगा तो वो वैल्यू नहीं है। पिछले गेम में एक ओवर डाला था, चौदह रन खा गया था। बीस मैचेस में सत्ताईस विकेट है, दो सौ पचपन रन है। वेन्यू के ऊपर छः मैच में आठ विकेट है, सतहत्तर रन है। तो वही बात है, बॉलिंग नहीं करे। थियोन वॉकरम थियोन वन वॉकरम नहीं खेलता ना तो डॉकरेल की वैल्यू बढ़ती, बट वो खेल रहा है। पहले इस टीम के पास लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर नहीं हुआ करता था, वो अब थियोन वन वैकरम आ गया तो डॉकरेल का रोल घट गया। इसलिए लास्ट मैच मैंने डॉकरेल को नहीं लिया था, वरना मैं क्लियर कट इसको टीम में लेता। एंड एम सी ब्राइन बाईस मैच में इक्कीस विकेट्स है, वेन्यू के ऊपर एक मैच में जीरो रन और एक भी विकेट नहीं निकाला लास्ट गेम में। मार्क आदिर भाई वर्ल्ड क्लास बॉलर है, पिछला मैच इसका खराब गया मैं मानता हूँ, रिसेंट फॉर्म भी खराब रहा है। जीरो जीरो एक wicket zero wicket zero wicket, पिछले पांच मैच में एक विकेट मिला है, बट इसे बहुत बेहतर गेंदबाज है। ग्राम हमें विकेट टेकर है, चौदह ओडीआई मैचेस में इक्कीस विकेट निकाल चुका है। वेन्यू के ऊपर एक मैच में एक विकेट और नौ रन की पारी थी। कैच भी ड्रॉ हुआ था इसकी बॉलिंग में, सच्चाई बताऊं तो एक थन वन वॉकरम का तीन विकेट वेन्यू के ऊपर और हेड टू हेड में बॉलिंग फर्स्ट करते हुए। रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, दो विकेट आई मीन तीन जीरो जीरो एक दो दो चार एक तीन जीरो, थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है। क्रेग यंग का छः मैच में आठ विकेट है, वेन्यू के ऊपर एक मैच में एक विकेट है। ट्राई करना, रिसेंट फॉर्म अच्छा रहा था इसका, बट ये लंबे ब्रेक के बाद क्रिकेट खेल रहा है, बीच में इंजर्ड हो गया था। बैरी मकार्थी का ग्यारह में बाईस क्यों ड्रॉप किया, वेन्यू के ऊपर बाईस का फाइफर है दो मैचेस के अंदर ही। डिलानी मैथ पिछले गेम में मार्क आदिर का पहला ओवर था ग्रैम हमी के साथ और क्रेग यंग पहला चेंज था। डेथर के अंदर मार्क आदिर, ग्राम हमें, क्रेग यंग, कर्टिस कैम्फर भी आ जाता है। गुरबाज अगेंस्ट एक मैचअप बनता है गढ़ डिलानी, बट वो खेलेगा नहीं। और इसको मार्क आदिर ने अट्ठाईस बॉल में चौबीस रन देके छह इनिंग्स में दोबारा आउट किया। बैरी मकार्थी ने पांच इनिंग्स में दोबारा आउट किया, तैंतीस बॉल के अंदर पैंतीस रन देके। इब्राहिम ज़ादरान का कोई मैचअप नहीं है क्योंकि दोनों लेफ्ट आर्म पेसर के सामने स्ट्रगल करते हैं। जॉश लिटल इस सीरीज में खेलता ओडीआई की तो बड़ा स्पेशल होता वो। उमर जाई का कोई नहीं है। नबी अगेंस्ट स्टर्लिंग सात इनिंग्स में दोबारा आउट किया, चौवन गेंद में चालीस रन देके। ग्राम हमें ने एक बार क्रेग यंग ने इसको सत्रह बॉल में पंद्रह रन देके चार इनिंग्स में दो बार आउट किया है। Rahmat Shah versus N D M C Ibrahim चौदह इनिंग्स में चार बार आउट किया है, दो सौ तेरह बॉल में एक सौ अड़तीस रन देके। डॉकरेल ने ग्यारह में पांच बार आउट किया। क्रेग यंग ने इसको तीन इनिंग्स में दो बार आउट कर रखा है, तेरह बॉल में सात रन देके। शाहिदी वर्सेस मार्क आदिर पैंतालीस गेंद सैंतीस रन चार इनिंग्स में दो बार आउट किया। गुलबदीन नईब वर्सेस डॉकरेल आठ में तीन, एन डी एम सी इब्राहिम ने सात इनिंग्स में दो बार आउट किया, एट्टी नाइन बॉल में फोर्टी सेवन रन देके।
पॉल स्टर्लिंग वर्सेस फारूकी, अलग ही बैटल है दोनों के बीच में। छह इनिंग्स में तीन बार आउट किया, इक्कीस बॉल में बारह रन दे के। वहीं जो अपने दूसरे भाई है बलब्राइनी, वो भी फारूकी के सामने चार इनिंग्स में दो बार आउट हुए हैं, तो दिक्कत है इनको थोड़ी सी इनसे। अगर इसको अच्छे से खेल जाता है ये पॉल स्टर्लिंग इस भाई साहब को। उमर जई ने वैसे इसको लास्ट मैच में आउट किया था, पॉल स्टर्लिंग को दो इनिंग्स में एक बार आउट किया, चौदह बॉल में सत्रह रन देके। क्या ये मेरा था कि ये जो पॉल स्टर्लिंग है फारूकी को अच्छे से खेल जाता उमर जई को, तो बड़ी पारी इसकी ईजिली आ सकती है, बट वो करे ऐसा तो मुमकिन हो। कर्टिस कैम्फर अगेंस्ट फारूकी, सात बॉल तीन रन, दो इनिंग्स में दो बार। ट्रैक्टर वर्सेस गुलबदीन नईब, सत्तावन गेंद सत्तावन रन, छह इनिंग्स में दो बार आउट किया है। Lorcan Tucker versus Farooqi last game में आउट किया, उन्नीस बॉल में अट्ठाईस रन दिए हैं इसको। डॉकरेल वर्सेस फरीद, कोई स्पेशल मैचअप नहीं है। नबी वर्सेस एनडीएमसी रुएन, छह इनिंग्स में तीन बार आउट किया, चौवन बॉल में उनतीस रन है। एक करोड़ रुपए की लीडर बोर्ड है डब्ल्यूपीएल में, पीएसएल के अंदर पार्टिसिपेट कर लेना भाई सब, दोनों को फायदा है, मैं दोनों को देख रहा हूँ, ऐसा नहीं अपना ही देख रहा हूँ, तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं आप। लिंक नीचे दिया हुआ है लीडर बोर्ड के अंदर, कैसे करना है बस आप खेलो, इन्वेस्टमेंट करो, वो आपकी लीडर बोर्ड के इन्वेस्टमेंट काउंट होंगे। Omarzai Curtis Campher common captain होंगे इस गेम में। अलग देना तो नबी है जो बहुत अच्छा ऑप्शन है, हैरी टेक्टर, मार्क आदिर, इब्राहिम ज़ादरान को रोटेट कर सकते हैं। भाई साहब एक दिन बचा है मैच के अंदर, इन्होंने अभी तक उस मैच को ओपन नहीं किया। मैं क्या बोलूँ यार, अब मेरे को टीम कैसे बतानी पड़ेगी आपको, मैं बताता हूँ डायरेक्टली। फिर से पीपीटी पे चलते हैं, कोई ऑप्शन बचा नहीं मेरे पास। पीपीटी पे आता हूँ मैं, आपको डायरेक्ट प्लेइंग इलेवन दिखाता हूँ। प्लेइंग इलेवन से आपको मैं टीम बताने की कोशिश करता हूँ। तो ये देखो आप, कीपिंग सेक्शन में आपको तीन प्लेयर्स मिलते हैं। नाम है इकराम अली खिल, टिक मार रहा हूँ, नाम गुरबाज है। तीसरा आपको दिख जाएगा वहाँ पे लॉकन टकर आयरलैंड से। तो बेटर आप गुरबाज को ले लीजिए बैटिंग फर्स्ट में। अगर आपको लगता है बैटिंग सेकंड में गुरबाज की वैल्यू नहीं है, आमतौर पर गुरबाज बैटिंग सेकंड में स्ट्रगल करता है, बहुत कम ऐसा कि चला हुआ ये, तो फिर आप वहाँ पर लॉकन टकर को बैटिंग फर्स्ट में प्रीफर कर सकते हो। वैसे तो चेस पे भी वो पिछले गेम में अच्छा मार के गया था। इकराम अली खेल की इतनी वैल्यू नहीं है, थोड़ा सा डाउन द ऑर्डर खेल रहा है तो वो उतनी वैल्यू नहीं मिलती आपको, क्योंकि इस टीम में पहले एक लेफ्टी शायद ही वो ऊपर आ जाएगा अगर लेफ्टी भेजना भी हुआ तो। फिर देखें इब्राहिम ज़ादरान, मैं आगे जिनके आगे टिक मार रहा हूँ वो मेरी टीम में आ चुके हैं। गुरबाज, इब्राहिम ज़ादरान, रहमत शाह मैं टीम में रखूंगा। इवन आप शाहिदी को बैक कर सकते हैं। अमरज़ई मेरी टीम में होगा, नबी मेरी टीम में होगा। पांच प्लेयर्स यहाँ से मैं ले चुका हूँ। छठवां प्लेयर मेरा फारूकी होगा। ये छह प्लेयर्स मेरे कंफर्म रहेंगे इस टीम से। आगे चलते हैं जो दूसरी टीम आयरलैंड, छह प्लेयर्स कंफर्म, तो यहाँ पे ऊपर मैं छह लिख दे रहा हूँ कि छह प्लेयर्स मैं ले चुका हूँ, मेरे पास अब पांच प्लेयर्स का ऑप्शन बचता है। उनमें से मैं सबसे पहले लूंगा कार्डस कैम्फर को, ये मेरा सातवां प्लेयर। हैरी टेक्टर मेरा आठवां प्लेयर है। अब मेरे पास तीन प्लेयर का ऑप्शन बचता है। उनमें से पिछले गेम में मैंने तीनों को लिया था जिनके आगे मैंने क्रॉस मारा ही है, ठीक है। मैं फिर से शायद ये तीनों को बैक करूँ, बॉलिंग फर्स्ट करते हैं तो, या फिर आप जाइए थ्योन वन वॉकरेम या लॉकन टकर के साथ, ठीक है। पॉल स्टर्लिंग को रोटेट करिएगा कुछ टीम्स के अंदर, बलवानी को आप रोटेट कर सकते हैं कंडीशंस के हिसाब से। बैटिंग फर्स्ट में रोटेट करिए, बैटिंग सेकंड में मुझे लगा थोड़ा सा बॉल रात के अंदर डिफिकल्ट था, फारूक के खेलना, जिस तरह का बॉलर है, स्विंग होती है उसकी गेंद। तो देखते रहिए Stats Guruji, आपसे मिलता हूँ मैं टेलीग्राम के ऊपर शाम के साढ़े चार बजे पिच रिपोर्ट के साथ। इस मैच में कंफर्मली मिल जाऊंगा पिच रिपोर्ट के साथ। जय हिंद, सी सुन, लव यू.